फर्दर डिस्कस करना स्टार्ट करते हैं बच्चों। आप लोग ये मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है, आप लोग देख सकते हैं। फटाफट वीडियो को शेयर कर दें। आप लोग डेली लाइव क्लास ज्वाइन कर सकते हैं, मैथ्स स्पेशल ग्यारह बजे होती है सुबह ग्यारह, ठीक है। तो इस क्लास को आप लोग कल ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy लर्निंग ऐप पे। हेलो हाय, सभी लोग बढ़िया हैं, बिंदास है, झक्कास है, ठीक है। सबको मेरा नमस्ते। तो ये आप लोगों को प्लस बैच जो परचेस करते हैं उनके लिए ये इंफॉर्मेशन है। आप लोग इंफॉर्मेशन ये है, आप लोग पर्सनल गाइडेंस सारी चीजें फीचर्स मिलेंगे, live test, weekly test, structures course. इसका प्राइस ये है, यदि आप रेफरल कोड नितिन यूज करते हैं तो दस परसेंट डिस्काउंट मिलेंगे। ये अठहत्तर सौ रुपए, पैंसठ सौ रुपए, चौवन सौ रुपए, ये आपका ईयरली पड़ेगा और आपका मंथली में जो हो जाएगा ये आपका ये प्राइस है। एक बार फिर से मैं सभी का नमस्ते, स्वागत करता हूं बच्चों। तो स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे है, सभी लोग इसे ट्राई करें। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताएं। What should be correct answer, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा। और आपका ये रहा टाइमर, फटाफट बताएं बच्चों। का फलतुआ जी है, अरे मेरे भाई वेरी गुड आफ्टरनून, बहुत वेरी गुड आफ्टरनून। अच्छा डेली क्लास होती है, आप सभी लोग इसे ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूला करें, ठीक है बच्चों। फटाफट ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताएं बच्चों। हम्म सी, कुछ लोग सी आंसर दे रहे हैं। अच्छा इसमें कंपाउंड ratio, ये आपका ssc cgl दो हज़ार सोलह में पूछा गया है। इस क्वेश्चन को कंपाउंड ratio कभी भी आपसे पूछा जाता है तो ratio is nothing but it's a fraction, तो आपको इसका मल्टीपल ही निकालना है वन अपॉन टू। जैसे इसको मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूं, मैंने लिखा इसे वन अपॉन टू, इसे हम लिख सकते हैं वन अपॉन टू इस टू, यहां पे क्या लिख सकते हैं थ्री अपॉन फाइव और फाइव अपॉन नाइन। तो फाइव से फाइव कट गया, थ्री से थ्री कट गया, तो वन अपॉन सिक्स आ गया। ये आपका ऑप्शन ए। यहां पे कितने लोगों ने सही आंसर दिया है, one upon six is a right answer. कुछ लोग डी ऑप्शन दे रहे, डी इज अ रॉन्ग, मैं बता रहा हूं डी आपका रॉन्ग आंसर है। आपका one by six is a right answer है। कई लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया है और कई लोगों ने गलत आंसर किया है। साइड हट जाइए, बिल्कुल मैं साइड हट गया मेरे भाई, अब तो दिख रहा होगा ना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, इसको ट्राई करिए, सेम क्वेश्चन है और आपको इस क्वेश्चन को ट्राई करना है। फटाफट बताएं, टाइमर आपका ये है बच्चों, रिप्लाई फास्ट, छब्बीस सेकंड है आप लोगों के पास, आपके पास छब्बीस सेकंड है।
फटाफट बताएं, what should be correct answer. Five four three two one, खत्म। टाइम देखो आप, देखो कभी भी आपको कंपाउंड ratio पूछे, मैंने बोला ratio is nothing but it's a fraction. जैसे आप लिखते हो टू ratio थ्री, बच्चों जैसे लिखते हो टू ratio थ्री, तो क्या आप इसको टू बाई थ्री बोलते हो कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। समझ गया ना? फ्रैक्शन को हम ratio नहीं बट ratio को फ्रैक्शन हम बोल सकते हैं क्या, हम लिख सकते हैं क्या, इसके बारे में हम बताएंगे आपको, बट पहले आप ये देखो, इसको हम लिख सकते हैं five upon seven is to multiply fifteen upon fourteen और ninety eight upon seventy five. इसे कट करेंगे, पांच बार जाएगा, चौदह सत्ते अट्ठानवे, सात से सात कट गया, पांच से पांच कट गया, वन ratio वन। आपका आंसर कौन सा? बी। बोलो हाँ कि ना, सबको क्लियर है कि नहीं? B option is right answer. क्या ये बीस सेकंड का क्वेश्चन था क्या? बोलो बच्चों, क्या बीस सेकंड का क्वेश्चन था ना? तो आप लोग इसे ट्वेंटी सेकंड में भी क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, आपको पूछा है था फोर्थ Proportion, जल्दी से बताइए क्या आएगा आंसर। टाइमर आपकी स्क्रीन पे ये रहा बच्चों, अरे टाइमर आ जा, ये लो, ट्राई, ट्वेंटी सिक्स सेकंड है आपके पास, फटाफट बताएं। आपका फोर्थ इजी था, बिल्कुल ये इजी था, आपको बताने के बाद इजी होगा। अच्छा आप सभी लोग क्लास में मजा आ रहा हो, एंजॉय कर रहे हो, तो आप लोग सेशन को लाइक जरूर करते बच्चों, ठीक है। अभी देखो यहाँ पे two six two eight nine का आपका फोर्थ Proportion निकालना है, इसका आपको फोर्थ Proportion निकालना है। क्या निकालना है? फोर्थ Proportion, चतुर्थ अनुपात। सभी लोग बताएं। ये बच्चा आ गया सुधांशु, मेरे से पहले पढ़ता था ये, क्या नाम है? सुधांशु, यस, स्टूडियो चैनल पे पढ़ता था मेरे से ना, एम राइट। फोर्थ Proportion निकालना है। फोर्थ Proportion हम लोग कैसे लिखते हैं? जैसे आपका चतुर्थ अनुपात कोई भी निकालना है, तीन नंबर है, ratio पे लिखता है। देखो six ratio eight proportion nine ratio x, fourth proportion fourth position पे आ जाता है। हियर एक्स क्या है? फोर्थ Proportion चतुर्थ अनुपात है। यदि हम फ्रैक्शन में इसको लिख दें six upon eight equal to nine upon x, इसे कट करें, ये टू थ्री फोर, ये थ्री थ्री से कट करेंगे, एक्स इक्वल टू ट्वेल्व आपका आंसर आ जाएगा, जो कि ए ऑप्शन है। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है कि नहीं? क्लियर है ना? वेरी गुड, एक्सीलेंट, सभी लोगों का बिल्कुल सही जवाब है, twelve is a right answer, very good. चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये रहा, सभी लोग ये बताइए निम्नलिखित यहां पे आपको इसका जो क्वेश्चन मार्क है आपको ये बताना है, Proportion का साइन है। ट्वेंटी सेकंड आपकी स्क्रीन पे, मात्र ट्वेंटी सेकंड में आपको क्वेश्चन सॉल्व करना है। बताइए फटाफट बताइए। रॉकी भाई very good, excellent, try this one, what should be correct answer. यार देखो इतनी कंजूसी क्यों कर रहे हो लाइक करने में, बहुत हार्ड सर। आगे 42 ऋचा बोल रही यहाँ पे, बहुत हार्ड सर। देखो बेटा यहाँ पे हम लिखते हैं six ratio x proportion five ratio thirty five, तो x upon six, sorry six upon x five upon thirty five, इसको यदि हम इधर लिखते हैं सेवन और सेवन के इधर मल्टीप्लाई करते हैं x will be forty two. Right answer C, C is a right answer, very good excellent, forty two is a right answer. सही लोग, सभी लोगों ने बिल्कुल सही जवाब दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे रहा, सभी लोग इसे बताएं। आपको यहाँ पे निकालना है थर्ड Proportion, तृतीय अनुपात, इसको हम लोग ये बोल सकते हैं तृतीय अनुपात हिंदी में। टाइमर आपका ये रहा। देखिए ऐसे क्वेश्चन आपके railway में बहुत पूछे जाते हैं, ssc में भी पूछे जाते हैं, सभी लोग ट्राई करें, फटाफट बताएं बच्चों। डी, कुछ लोग डी दे रहे हैं, आठ सेकंड है आपके पास, जल्दी से बताएं, फटाफट बताएं बच्चों। अच्छा यार देखो यहाँ पे हंड्रेड लोग लाइक किए और टू फिफ्टी लोग देख रहे हैं, टू सिक्सटी, तो यार मैं आई, मैं सोचता हूं कि यार क्या फाइव हंड्रेड थ्री हंड्रेड हो सकते हैं। आप लोग शेयर करो यार, दिल खोल के शेयर करो। देखो एक बात बोले, आपका हक है मेहनत करना और आपको अपनी मेहनत पे विश्वास होना चाहिए। जिंदगी की कोई भी चीज हो, कोई भी चीज पाना इतना कठिन नहीं है, सिर्फ मेहनत के दम पे आप बहुत कुछ कर सकते हैं। इतिहास वही रास्ता है जो मेहनत करने से पीछे नहीं हटता, ठीक है। तो आप लोग यदि लेट एट के बिस्तर में क्लास ले रहे हो तो बिल्कुल कमर सीधी करके टेबल में बैठ के क्लास लीजिए, फिर देखिए दिमाग कितनी स्पीड से काम करेगा। एक बच्चा फोन करा, बोला सर, मैंने कहा हाँ बेटा बोलो। सर दिमाग नहीं काम करता। मैंने कहा क्यों? कह सर जब पढ़ते हैं समझ में नहीं आता। हमने कहा कर कैसे पढ़ते हो? बोला सर बेड में बढ़िया लेट के और मोबाइल चला के लैपटॉप पढ़ते हैं। हमने कहा बेटा लेट के वन एट्टी डिग्री में पढ़ोगे तो कहाँ समझ में आएगा, नाइन्टी डिग्री में रहो, ब्लड सर्कुलेशन बिल्कुल रहेगा बॉडी का, तभी तो दिमाग काम करेगा। तो दिमाग काम करने के लिए आप लोग क्या समझ गए ना, स्ट्रेट बैठो। चलिए देखते हैं इस क्वेश्चन को। कह रहा तृतीय अनुपात, थर्ड Proportion, थर्ड Proportion समझे, जैसे हमने कहा कोई भी नंबर है उसका थर्ड Proportion, जैसे ए और बी का थर्ड Proportion निकालना हो, आप लोग ये फार्मूला भी लिख सकते हो, थर्ड Proportion तृतीय अनुपात, थर्ड Proportion हम बोलते हैं सेकंड नंबर का square upon A, second number second number का स्क्वायर अपॉन ए। तो मैं इसे क्या लिखूंगा, छह गुणे छह अपॉन तीन, इसे कट करूंगा दो, छह दूनी बारह, आपका आंसर क्या बारह आएगा क्या? बोलो हाँ कि ना बच्चों, सभी को क्लियर हुआ ना?
बारह आया, राइट आंसर हुआ कि नहीं बोलो हाँ कि ना। अच्छा सभी लोग रजाई ओढ़ के बैठे हैं, अच्छा <laughs> रजाई ओढ़ के बैठे हो बउआ, कम्बल ओढ़ के बैठ जाओ। ये ट्राई करिए, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा, सेम क्वेश्चन मार्क है, सिक्स ratio. अच्छा ये हो चुका है अभी, ये क्वेश्चन ट्राई करिए। आज घूमने चला आया, अरे मेरे भाई। अच्छा सभी लोग यार थ्री हंड्रेड तो हो जाइए, एट लोग क्यों कंजूसी कर रहे हैं भाई, शेयर करो। अच्छा लाइक भी तो करते जाओ यार, इतनी क्या है। देखो इधर try this one, it's a very good question and ये आपके एग्जाम से ही डायरेक्ट क्वेश्चन लिया गया है। ये एग्जाम में ऐसा क्वेश्चन बहुत आता है और ये आपका टाइमर रहा, फटाफट बता क्या आएगा answer. What should be correct answer? Sir हमने बताया, बिल्कुल प्रभात, आप प्रभात ने बताया और मैंने देखा यार। Akhilesh Kumar, Richa, root forty six, very good. Root forty six हट जाता हूं यार, हाँ हट गया मैं, किनारे आ गया, साइड पे आ गया, खोपचे में आ गया। Root forty six mister Prasad, very good, excellent. अच्छा इसका मीन Proportion समझते हो? चलो मीन Proportion मैं बता देता हूं। कभी किसी का मीन Proportion निकालना, जैसे नाइन और नाइन एंड फोर का मीन Proportion क्या आएगा, मध्यानुपात, जिसको हिंदी में बोलते हैं मध्यानुपात। समझो फिर से समझाते हैं, जिसको बोलते हैं मध्यानुपात। क्या बोलते हैं? मध्यानुपात। बेटा मध्यानुपात जिसको बोलते हैं इंग्लिश में मीन Proportion. क्या बोलते हैं? Mean proportion. जैसे किसी का भी मीन Proportion निकालना हो, संख्या ए और बी है, रूट ए बी होता है। आप लोगों ने एपीजीपी पढ़ी होगी, मीन Proportion. अच्छा बताओ, अर्थमेटिकल मीन ग्रेटर देन होता है या ज्योमेट्रिकल मीन? आपको ये क्लियर भी होना चाहिए। एक बार ssc cgl में आया is greater than equal to geometrical mean. Equal to तब होता है जब ए प्लस बी इक्वल हो, यदि A does not equal to B तो यहां से इक्वल का साइन हट जाएगा। क्लियर है? दो संख्याओं का समझना, दो संख्याओं का अर्थमेटिकल मीन हमेशा ज्योमेट्रिकल मीन से ज्यादा होता है, ये हमेशा ध्यान रखना है आपको, ठीक है। मीन Proportion आपसे ये पूछा, इसका हमने निकाला कितना आ गया, नौ चौको छत्तीस, नौ गुणे चार छत्तीस, ये छह आएगा कि नहीं रूट के अंदर? बोलो हाँ कि ना बच्चों, सभी लोग बोलो। ओके मैं लाइक करके जा रहा हूं, वेरी गुड, घूमने चले आए थे, अब जाओ। आइडिया बहुत बढ़िया। Okay Mukesh Yadav, thank you so much, दिल से शुक्रिया, बार बार शुक्रिया, हजार बार शुक्रिया। चलिए आते हैं क्वेश्चन पे। तो मीन Proportion आपको क्लियर हुआ कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों। जैसे मैंने बोलो अठारह और आठ का मीन Proportion क्या आएगा, तो अठारह अट्ठे एक सौ चौवालीस शायद होता है, एक सौ चौवालीस निकालोगे मीन Proportion क्या आएगा, बारह आएगा। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? अब आते हैं इस टॉपिक पे। क्वेश्चन ये था seven plus root three, seven minus root three. यदि ये संख्या ए है बच्चों, ये संख्या यदि बी है, इसे यदि हम ए बोलते हैं, ये आपका बी है, और मुझे निकालना है मीन Proportion, तो रूट के अंदर क्या मैं ये लिखूंगा seven plus root three और सेवन माइनस रूट थ्री। बच्चों बताओ A plus B minus B का फार्मूला जानते हो कि ना? बचपन में पढ़ा होगा, मास्टर ने पढ़ाया होगा, मास्टराइन ने पढ़ाया होगा, पढ़ाया तो जरूर होगा। क्या होता है A plus B minus B, A square minus B square, A square minus B square का फार्मूला क्या होता है? सेवन का स्क्वायर क्या उनचास हो जाएगा, रूट थ्री का स्क्वायर क्या तीन आएगा, बोलो हाँ कि ना? उनचास तीन क्या रूट छियालीस आंसर आएगा क्या? ऑप्शन कौन सा है बेटा? ए ऑप्शन है क्या, बोलो हाँ कि ना? क्लियर है कि नहीं? अब मास्क बॉय भाई आप फिर से देख लेना सर, मजा आ गया, बिल्कुल मजा आएगा। अच्छा 300 तो टच तो करो यार भाई, देखो 96 है यार, 300 टच करो, दिल खोल के फिर बढ़िया से ट्रिक बताएंगे। इस क्वेश्चन को ट्राई करो, क्या आएगा आंसर? मात्र आपके पास 20 सेकंड है, क्या 20 सेकंड में हम क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं, क्योंकि क्लास मेरी चल रही है। ओके यस भाई देखो एक अभी रह गया, एक अभी रह गया यहां पे इसे आ, हाँ एक रह गया अभी 296 यार 300 करो सर, मजा आ गया, मैं आ गया। अच्छा getting greeting from Hyderabad, thank you so much Sai. आप ओके, आप आ गए, वेरी गुड। कुछ लेवल लाइए, लेवल आपका ये बेटा, आप ट्राई करिए। 320, very good, excellent, wow, nice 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 nice, very good afternoon, not a morning. Please सभी लोग वीडियो को लाइक भी करते हैं। देखो बच्चों ये लिखा है, कभी भी आपको ये नंबर और ये नंबर आपका मध्यानुपात निकालना, तो इनके बीच कुछ ना कुछ कॉमन नंबर आएगा। तो हमने देखो थ्री प्लस रूट टू लिख सकते हैं इसको, क्या बेटा हम यहाँ पे चार कॉमन ले लें, तो पहले ये बताओ हम इसको कॉमा क्या चार गुणे तीन लिख सकते हैं, बोलो, माइनस क्या हम इसे सोलह गुणे रूट टू लिख सकते हैं, क्या ये लिख सकते हैं इसको, बोलो बच्चों, क्या ये हम लिख सकते हैं इसे, बोलो ये लिख सकते हैं कि नहीं? अरे बोलो भाई, लिख सकते हैं ना, बिल्कुल लिख सकते हैं। तो अब क्या यहां से चार ये और रूट सिक्सटीन की वैल्यू फोर होती है, क्या कॉमन है क्या? इधर से मैं फोर कॉमन लूं, थ्री माइनस रूट टू लिख सकता हूं क्या? Three minus root two, three plus root two. अब इसका आपको मीन Proportion निकालना है, दो नंबर है, इनका मीन Proportion निकालोगे तो बेटा देखो मीन Proportion क्या आता है, मीन Proportion हिंदी में बोलते हैं मध्यानुपात, हिंदी वाले परेशान बिल्कुल मत हो, वही मेरा बात है। मतलब ये थ्री प्लस रूट टू और मैं लिखूंगा four three minus root two, ये फोर के साथ फोर थ्री माइनस रूट टू। क्या आपने बचपन में पढ़ा है plus B minus B, plus B minus B, root three का थ्री का स्क्वायर नाइन, नाइन माइनस रूट टू का स्क्वायर, देखो ये फोर तो बाहर आ जाएगा, बाहर आ गया टू, क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना? अब इधर देखो थ्री का स्क्वायर नाइन और टू का स्क्वायर क्या आ जाएगा, नाइन माइनस टू, तो ये सेवन आ जाएगा रूट के अंदर, टू रूट सेवन क्या ऑप्शन कौन सा है? देखो ssc खेल गया, नन ऑफ दीस होगा, समझ गए ना, खेल गया आपसे, क्या होगा, नन ऑफ दीस। बोलो हाँ कि ना, क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना? <clears throat> आता है आपकी जय हो मेरे भाई, लव, लवली बॉय आपकी भी जय हो। और सर सर उल्टा पलटा के चरण स्पर्श। ओके मेरे भाई, बेटा पिक्चर क्वालिटी बढ़ा लो, अभी आपको दिखेगा, साफ दिखेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे ये है, सभी लोग ट्राई करो, क्लियर है? नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे, फटाफट ट्राई करो। इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा? उड़ीसा, प्रभाकर दास नमस्ते भाई, आपको भी मेरा नमन, आपको आपका बहुत बहुत आभार कि आप हमारी क्लास में आए और आपका विश्वास जो हमारे साथ है हमारे लिए बहुत बड़ी बात है। आपके विश्वास से ही हम पूरे पूरे क्या हम आपके विश्वास से ही आपके दिल में और हम आप हमारे दिल में वास करते हैं। विश्वास बहुत बड़ी चीज होती है। चलिए इसको देखते हैं। अच्छा यहां पे कह रहा है दो संख्याओं का अनुपात आठ अनुपात सात में, इन दोनों संख्याओं का योग कितना ये है। अभी संख्या देखो, यदि कोई नंबर ratio में होता है तो इसको हम यूनिट में लिख सकते हैं, एट यूनिट, सेवन यूनिट या फिफ्टीन यूनिट। फिफ्टीन यूनिट बराबर फोर फिफ्टी, एक यूनिट बराबर क्या तीस, बोलो हाँ कि ना, एक यूनिट बराबर क्या तीस आ गया। एक यूनिट दी संख्याएं ज्ञात कीजिए। अच्छा एक यूनिट बराबर तीस, दो सौ चालीस, दो सौ दस आ गया क्या, बोलो हाँ कि ना, दो सौ चालीस, दो सौ दस, ऑप्शन बी। देखो क्वेश्चन इजी है, क्वेश्चन क्या है, इजी है, बट यही में गड़बड़ी कर देते हैं। दो सौ दस, दो सौ चालीस लगा के चले आएंगे, फिर कहेंगे हम तो बहुत अच्छा पेपर करके आए, बाद में अरे बाप रे बाप गलत हो गया हमारा। ऐसे ही होता है। क्लियर है कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। इसे ट्राई करो, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आ जाएगा, समझ गए ना? हाँ बिना पेन उठाए हो जाएगा। मैं राजस्थान से हूं सागर, आपको भी मेरा आ, नमस्ते बच्चों। Okay try this one, timer आपका ये है। अच्छा आप वेस्ट बंगाल से, ओके। ये भी पेन उठाए हो सकता है। यदि दोनों संख्याओं का योग कितना है, ग्यारह दो बीस, बीस बराबर तैतीस, तो संख्याओं के बीच अंतर तो छाछठ आएगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। कर सकते हो ना बगैर पेन उठाए, बोलो भाई छाछठ। 66 is a right answer, very good, excellent. 66 क्या आ जाएगा आंसर, 66। इसे ट्राई करिए, कॉइन्स का क्वेश्चन आ गया, 66 इज अ राइट आंसर। बाकी कॉइन्स का ये हो गया 66, इसे कॉइन्स वाला बैग में 60 रुपये पच्चीस पैसे सिक्कों की संख्या ज्ञात कीजिए। ट्राई दिस वन, टाइमर आपका ये, ये तो थोड़ा सा इजी क्वेश्चन है, इसे ट्राई करिए।
ये कह रहा है कि आ, क्या कह रहा है मिस्टर विद्रोग्राफर। चलिए एक क्वेश्चन दे रहे हैं, कुछ लोग कह रहे हैं लेवल का क्वेश्चन लाइए, तो देखिए लेवल का क्वेश्चन, इसमें आपको इसको सिंप्लीफाई करना है। टू की पावर टू पॉइंट फाइव ratio टू की power zero point five. Option A, option A five ratio one होगा, option B one ratio five होगा, ऑप्शन सी फोर ratio वन होगा, ऑप्शन डी वन ratio फोर होगा। Try this one. कुछ लोग कह रहे हैं लेवल का लाइए तो ट्राई करिए। ई भी दिए दे रहे हैं, लो ई भी ले लो, नन ऑफ दीज, नन। अब ट्राई करो, मजा आ गया। C A A B B Johnny, कल जिसने क्लास ली थी वो बता देगा। ए ए सी ए ए ए, भैया ए सी फाइव ratio वन होगा। वाह, वो लड़का कहाँ गया जो कह रहा था सर लेवल गलाइए लेवल गलाइए लेवल गलाइए लेवल गलाइए, कहाँ गया वो? मेरे भाई तुम तो अपना आंसर दे दो, कौन था? मेरा बाबू, मेरा मुन्ना, मेरे लाल, मेरे दुलारे। ओके, आपको भी नमस्ते जो वेस्ट बंगाल से हैं, जो भी जहां से हैं सब भारत से हैं। आप सभी लोग बोलिए हम भारत से हैं यार। सब क्या, सब भारत में बसता है, क्या वेस्ट बंगाल, क्या उड़ीसा, क्या सब, सबसे पहले हम भारतीय हैं। ई नन ऑफ दीज। अच्छा, सारे लोगों ने सब ऑप्शन बोल दिए, तो चलिए आपको बता दें, करेक्ट फोर ratio वन। चलिए देखो <clears throat> गजब। <laughs> झारखंड की पावन दृष्टि से प्रणाम बेटा, आपको भी प्रणाम और नमस्ते मेरा। और आप बहुत ही तरक्की करें अपने जीवन में, बहुत ही लक्ष्य जो भी आपका ड्रीम है आप उसको जल्दी अचीव करें। देखिए सब लोग, कुछ लोग इसको कहेंगे सर इसको काट दो, पचपन पच्चीस पांच का नाम पच्चीस ऑप्शन ये लगा के आ जाएंगे, बोलेंगे घर पे मालूम है बहुत अच्छा, पापा बोलेंगे बउआ पेपर कैसा हुआ, मम्मी पूछे बिटिया पेपर कैसा हुआ, बहुत अच्छा हुआ, और क्वेश्चन था हम बिल्कुल कर आए। फिर जब आंसर की आएगी ये गलत है, फिर बोलेंगे इतना विश्वास, वो गलत क्वेश्चन चेक किया है। फिर मालूम है हमारी क्लास आएंगे किसी दिन, हम पढ़ा रहे होंगे ये, फिर बोलेंगे कि भैया देखो मैथमेटिक्स कहता है कि पावर का कंपेयर तभी होता जब ये इक्वल होता है। यदि हम इसको ये लिखते तब हम पावर का कंपेयर कर सकते थे ना, बट ऐसा कुछ होता ही नहीं कि ratio का ratio पे <laughs> ratio निकल आता है, पावर का ratio नहीं निकलता। हम इसको सबसे पहले ए बाई बी के फॉर्म में लिखेंगे। अभी क्लियर है कि नहीं, समझना मेरी बात को। और ये ऊपर जाएगा, जब ये जाएगा टू की पावर, एक्सपोनेंट पावर आपको पढ़ाया ना, माइनस जीरो पॉइंट फाइव होगा। नहीं समझ में आया तो फिर से देखो बउआ, हमने कहा था यदि पावर ऊपर जाता है, मेरा मुन्ना मेरा बच्चा यदि ऊपर जाएगा तो टू की पावर जीरो पॉइंट फाइव ये माइनस होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना मेरे लाल, बोलो। आप देखो मिस्टर क्या बोल रहा था ये वीडियोग्राफर, ये वीडियोग्राफर अभी फंस गया था, बोला लेवल का कराओ लेवल कराओ, हम लेवल का करा दिए, फंस गया, ये फंस गया था। अब देखो ये माइनस होगा तो टू की पावर 2.5 माइनस जीरो, 2.5, एक एक स्टेप समझा रहे हैं बउआ, इतना तुम्हें ऑफलाइन में नहीं समझाया जाएगा। माइनस होगा तो बताओ क्या आ जाएगा, टू की पावर टू एक, तो टू की पावर टू, तो क्या फोर अपॉन एक, क्या हम इसे लिखेंगे फोर ratio वन। और ऑप्शन सी जितने लोगों ने सही दिया था उनके लिए भाई ताली बजाओ। जितने लोगों ने अभी भी देखो वन ratio फाइव दे रहे, अरे भैया वन ratio फाइव नहीं होगा। जितने लोगों ने फोर ratio वन दिया था सभी का सही जवाब है, और सभी के लिए बोलो हाँ कि ना। राजा कुमार कह रहे अरे बेटा अच्छा कब से बता रहे हैं, वेरी गुड। डेली क्लास होती है बउआ मेरे मुन्ना, डेली क्लास होती है बारह बजे, आप लोग जरूर आइए। Try this one. Ram Ram, थोड़ा इज्जत दे दो भाई, छोटा ना हो जाएगा वीडियोग्राफर। चलो इसे ट्राई करो। What should be correct answer? I am right. चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। एक बैग में एक अनुपात दो अनुपात के पैसे हैं, दस पैसे और पांच पैसे के सिक्के। बैग में पैसों का मूल्य साठ रुपए। अच्छा देखो, जिसको बहुत लेवल का पढ़ना हो तो मेरी दस बजे क्लास होती है टेन पीएम पे, Let's Crack पे, जहां पे मैं किरण बुक डिस्कस कर रहा हूं। कौन सी बुक डिस्कस कर रहा हूं? अरे कोई बात नहीं, videographer videographer you are a super star. बस अब तुम्हें हम भारत रत्न से भी सम्मानित करेंगे, समय आने दो भी थोड़ी देर। तो देखो 10 पीएम ये हो गया, ये क्लास होगी। फिर एक क्लास होती मेरी 11 AM और या 8 PM, 11 AM and 8 PM Unacademy learning app पे होती। मेरी प्रोफाइल वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखी, वहां जाके फॉलो कर सकते हो, ठीक है। तो ये क्लासेस हैं, आप लोग इसे जरूर ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए देखते हैं, एक बैग में वन ratio दो ratio तीन। जैसे देखो यहाँ पे टोटल मूल्य साठ रुपए दे रखा है, एक रुपए तो इसको एक रुपए, एक ratio दो, तो मैंने क्वाइंस यदि मान लू मैं इसे x, two x and three x, ये क्वाइंस हैं कि नहीं? नंबर ऑफ क्वाइंस बेटा, नंबर ऑफ क्वाइंस होंगे ना, बोलो बच्चों, नंबर ऑफ क्वाइंस होंगे कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। I am from Bangladesh, Pawan Prasad, very good. ये आ गया। अच्छा, इसे हम कॉइन्स में कन्वर्ट करें, 20 पैसे 10 पैसे, तो इसको देखो रुपए में कन्वर्ट करना पड़ेगा। यदि एक्स कॉइन है 25 पैसे में कितने रुपए होंगे, एक बटे चार रुपए, 10 पैसे एक बटे दस रुपए, और इधर 5 पैसे में एक बटे बीस रुपए। क्या हम यही लिखेंगे? बोलो बच्चों, यही लिखेंगे। अच्छा ध्यान रखना, ये कॉइन्स है और ये रुपया है, एक बटे चार के एक्स कॉइन्स है, तो टोटल रुपीज कितने आ जाएंगे? तो हम क्या एक्स अपॉन फोर लिखेंगे बच्चों, क्या टू एक्स अपॉन टेन लिखेंगे, क्या थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी लिखेंगे? बोलो हाँ कि ना। अच्छा, इन सबको ऐड करते हैं तो क्या लिख सकते हैं? ठीक है, यदि इन सबको ऐड करें तो क्या आ जाएगा, x upon four plus two x upon ten, और इधर क्या लिखेंगे, थ्री एक्स अपॉन ट्वेंटी। यदि हम एलसीएम लें तो बेटा कितना आ जाएगा, सिक्सटी के इक्वल होगा कि नहीं। यदि हम इधर ट्वेंटी लें तो फाइव एक्स, इधर कितना आ गया तो फोर एक्स, और इधर कितना आ गया थ्री एक्स इक्वल टू सिक्सटी। यही लिखेंगे कि नहीं। तो पांच चार नौ तीन बारह एक्स अपॉन कितना आ गया ट्वेंटी, और ये साठ आ जाएगा। बारह पंचे साठ, एक्स बीस पंचे सौ, तो एक्स बराबर हंड्रेड, आपका hundred is right answer, option C. बोलो हाँ कि ना, क्लियर है? क्लियर है कि नहीं? बोलो हाँ कि ना, सबको क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ ट्राई करते हैं। इस क्वेश्चन को ट्राई करो, सेम क्वेश्चन ये क्या है, अच्छा बारह हो गया, तेरह, इसे ट्राई करो। एक बैग में अच्छा सिक्कों की संख्या, अब सिक्कों की संख्या दे रखा है। इस क्वेश्चन को ट्राई करो। यहां पे नंबर ऑफ कॉइन्स थे, वहां पे रुपया था या नंबर ऑफ कॉइन्स था, हमने रुपया निकाला था। सभी लोग इसे ट्राई करो। नुस्कर C C C, very good, excellent, C is right answer. इसे ट्राई करो। What should be correct answer? Timer आपका ये टाइम अप होता है, फटाफट बताओ बच्चों।
देखिए हम लोग इस क्वेश्चन को ऐसे देखते हैं, जैसे हमने लिखा एक बैग में, एक बैग में एक रुपए पचास पैसे पच्चीस पैसे के सिक्के होते हैं जिसमें पांच चार छह। तो देखो ये, ये क्या है, जिसका मान, मान का मतलब ये रुपए हैं, ध्यान समझना ये रुपए हैं। एक बैग में एक रुपए पच्चीस पैसे के सिक्के, एक रुपए पचास पैसे और पच्चीस पैसे। ध्यान समझना यहां रुपीस की वैल्यू दे रखी है, जो ratio होगा ध्यान रखना आपको क्वेश्चन में कैसे पता करना है। ये क्वेश्चन में बहुत थोड़ा सा कंफ्यूजन आप लोग कर देते हो और इसी में मिस्टेक कराते हो। यदि यहाँ पे रुपया दे रखा है तो ये ratio किसका होगा, क्वाइंस का होगा। यदि ये रुपया दे रखा है तो ratio क्वाइंस का होगा, या क्वेश्चन को रीड करके भी देख सकते हो। यहाँ पे यदि जिसका मान मतलब ये रुपए का मान है, रुपए का ratio four x, five x और सिक्स एक्स। अब नंबर ऑफ क्वाइंस आपको निकालने हैं क्योंकि क्वेश्चन में नंबर ऑफ क्वाइंस दे रखा है, नंबर ऑफ क्वाइंस। अब नंबर ऑफ क्वाइंस की बात करें, एक रुपए में ए, एक रुपए के सिक्के हैं, चार रुपए हैं, तो कितने फोर एक्स रुपया होगा टोटल। अच्छा पचास पैसे के सिक्के हैं टोटल पांच एक्स रुपए हैं, तो कितने क्वाइंस होंगे? पचास पैसे के सिक्के हैं टोटल पांच एक्स रुपए हैं या पांच रुपए हैं, तो कितने सिक्के होंगे? तो पचास पैसे के कितने रुपए में होते? पांच रुपए में, रुपए में दे रखा है तो हर एक दो, पचास पैसे एक रुपए में दो सिक्के, तो पांच रुपए में क्या दस सिक्के होंगे। पच्चीस पैसे कैसे चार सिक्के होते हैं, तो चार सिक्के छह रुपए में कितने होंगे? क्या चौबीस एक्स होंगे। टोटल ऐड करेंगे तो क्या तीस एक्स आ जाएगा, चालीस एक्स, चौबीस चार अट्ठाईस अड़तीस एक्स, अड़तीस एक्स बराबर क्या आपका यही वैल्यू है सात सौ साठ। एक की वैल्यू निकालेंगे बेटा कितना आ जाएगा, एक्स बराबर कितना आ जाएगा बीस। आपसे पूछा गया पचास पैसे कितना, टेन एक्स, तो टेन एक्स की वैल्यू कितनी आ गई टू हंड्रेड। कितने लोगों ने सही आंसर दिया था? कई लोगों ने बिल्कुल सही आंसर दिया था, वेरी गुड, एक्सीलेंट, बहुत बढ़िया। समझ में आया ना? ये बेटा क्वाइंस वाला, यदि क्वाइंस वाली बात अलग होती है, रुपए वाली बात अलग होती है। सर इंडिया में कॉमर्स स्टूडेंट ज्वाइन चाहता है तो क्या नहीं है? रिप्लाई सर। बेटा इंडिया साइंस स्ट्रीम से होता है, वहां पे फिजिक्स केमिस्ट्री आती है, ठीक है, ठीक है ना? अभी क्लियर है कि नहीं? रोशनी सिंह बोली thank you sir, thank you, पर यहां तो क्वेश्चन सॉल्व कराया जा रहा है। ओके नेक्स्ट क्वेश्चन ट्राई करो। कह रहा पंद्रह लीटर दूध पांच, अब देखो भाई पंद्रह लीटर दूध पांच लीटर पानी, बारह लीटर दूध फिर पानी। अभी धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा और लेवल बढ़ते बढ़ते कहां बढ़ जाएगा पता नहीं। Try this one, Riddhi Mishra, yes me, try this one.
तरवीन प्ले सर रेगुलर लगाओ सर, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं। ओके, लेट मी ट्राई कि मैं अपना शेड्यूल ऐसा निकाल पाऊं कि आपको रेगुलर क्लास दे पाऊं बच्चों, ठीक है। बेसिकली शेड्यूल बहुत बिजी रहता है हम लोगों का, बट फिर भी उसमें यदि मेरा कोई स्लॉट बचता है तो डेफिनेटली मैं आपको एक क्लास तो रेगुलर दे ही पाऊंगा। सभी लोग इसे ट्राई करें, इस क्वेश्चन का आंसर क्या आएगा फटाफट बताए बच्चों। I am from UP Gonda. भाई सब बोलो भारतीय हैं, हम भारत से हैं। राधे राधे मेरे भाई, राधे राधे। देखो लेट मी ट्राई। <clears throat> देखो जैसे आप लोग एक बात समझो, इस क्वेश्चन को समझाने से पहले मैं आपको एक प्रैक्टिकल बताता हूं, सुनो। <clears throat> कह रहा है एक आदमी पंद्रह लीटर दूध पांच लीटर पानी, बारह लीटर दूध छह लीटर पानी जोड़ता है, दोनों मिश्रण में दूध की ताकत बताओ। एक बात बताओ, मान लिया हम ले लेते हैं, कुछ भी ले लें, मान लिया एक बर्तन है कोई भी है। अच्छा एक बात बताओ, ये हम ले लेते हैं एक बॉटल, देखना बच्चों सब लोग देखना, अभी बॉटल लेके आ रहे हैं तुमको समझा रहे, समझना। जैसे हमने कहा कि ये बॉटल है और इससे मैंने पानी निकाला, ये पानी मैंने निकाला, ठीक है, ये मैंने पानी निकाला इससे, तो मैं इससे पानी निकालूंगा तो अब मैं इसका इससे रिलेशन बोलूंगा। जैसे टोटल यहाँ पे मान लेते हैं कि सपोज दैट इसका और इसका ratio, इसका और इसका ratio टू ratio एट है, या मैं बोलूं सेवन ratio टू है। तो यदि मैं इस इसका कप का बोलूं तो टोटल पे कितना है, टू अपॉन नाइन बोलूंगा, बोलो हाँ कि ना, क्योंकि टोटल जो ये है इसमें पूरा पानी निकालने से पहले नाइन लीटर या नौ यूनिट था कि नहीं। सपोज दैट आपने, मैंने निकाला, समझना मेरी बात को, मैंने कहा इससे निकालने के बाद ये छोटा सा कप है, ये सेवन यूनिट है, ये टू यूनिट है, तो मैं ये बोलूंगा कि ये टू यूनिट कितना आपने निकाला, कितना आपने निकाला, तो आप बोलोगे टू अपॉन नाइन, मतलब टोटल नाइन में से टू पार्ट निकला। बोलो हाँ कि ना, बात समझ में आ रही कि नहीं। जैसे आप कोई ratio लिखते हो कि ये सेवन यूनिट से सेवन यूनिट निकाला हमने कोई, तो हमने जैसे हमने कोई भी है यहाँ पे क्वेश्चन, एक आदमी पंद्रह लीटर दूध पांच लीटर पानी, जैसे हमने लिखा पंद्रह लीटर दूध मिल्क और फाइव लीटर वाटर है, तो मैं ये बोलूंगा कि पंद्रह लीटर मिल्क जो होगा टोटल सोल्यूशन बीस लीटर में होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। टोटल बीस में पंद्रह लीटर होगा कि नहीं, बोलो हाँ कि ना। ये बात समझ में आ रही कि नहीं, बोलो बच्चों, बोलो समझ में आ रही कि नहीं। अब यहां पे पूछा दोनों मिश्रण में दूध की ताकत का अनुपात पूछा है, तो बेटा जब मिल्क पूछा है तो हमें मिल्क केवल कंपेयर करना है। पहला मिश्रण ए है, दूसरा मिश्रण बी है, यहाँ पे मिल्क का ratio निकालना है। तो पहले में मिल्क कितना है फिफ्टीन आउट ऑफ कितना ट्वेंटी, दूसरे पे मिल्क कितना है ट्वेल्व आउट ऑफ कितना एटीन। बेटा ratio निकालना है तो पांच तीन पंद्रह, पांच चौको बीस, छह दूनी बारह, छह तिक अठारह, तीन तिक नौ, चार दूनी आठ, नौ ratio आठ, आपका ऑप्शन ए। बोलो क्या क्लियर हुआ?
क्लियर हुआ कि नहीं? अभी क्लियर हुआ कि नहीं बताओ? इजी समझ में आया कि नहीं? कभी दिमाग से निकलेगा तो नहीं? बोलो, कभी दिमाग से निकलेगा तो नहीं बच्चों? कभी नहीं निकलेगा ना? ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, इसे ट्राई करो। सेम क्वेश्चन है, टाइमर आपका ये है, फटाफट ट्राई करो। अभी फिर से देखना, अच्छे से समझ में आएगा। अच्छा यार 300 लाइक कर दो बेटा। आ, केवल ऋचा का आंसर आया 25 ratio 4। टाइम आपका फिनिश होता है। देखो यहां पे 10, अब मैं ओरल सॉल्व करूंगा भाई। देखो 10 अपॉन बारह, फिर यहां क्या आ रहा है बारह अपॉन पंद्रह, ratio निकालूंगा तो दो पंचे दस, दो छाक बारह, दो छाक तीन चौको बारह, तीन पचे पंद्रह, पच्चीस ratio चौबीस। आपका ऑप्शन कौन सा? सी। क्या आप ओरल कर सकते हैं? अब बोलो, क्या आप ओरल कर सकते हैं? तो इतनी स्पीड में अब आंसर क्यों नहीं आ रहे? ऋचा बिटिया मेरी ऑफलाइन स्टूडेंट है, ये पहले पढ़ चुकी है मेरे से। बोलो सब लोग, भाई इतनी जल्दी आप लोग सॉल्व कर सकते हैं ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन सेम। अच्छा ये कह रहा है दो पात्र हैं, जहाज हो कि यहाँ वेसल्स नहीं है, पात्र हैं। दो पात्र में क्रमशः तीन ratio दो और चार ratio के अनुपात में दूध और पानी का मिश्रण समान मात्रा होती है, दो जब अच्छी तरह मिश्रित किया जाता है। नहीं, अब समझो, समझो, वेरी गुड, अब समझो कॉन्सेप्ट पहले समझो, फिर हम इसको बताते हैं। पहले कॉन्सेप्ट समझो। सुनो, आपको ये कॉन्सेप्ट सीखना है। कौन सा कॉन्सेप्ट? और सभी लोग कमेंट करेंगे ये कॉन्सेप्ट क्या है। रटना नहीं है, सीखना है। समझो क्या है इस कॉन्सेप्ट का मतलब। बेसिक देखो, पहले बेसिक बताते हैं। हमने कहा कि ये एक पात्र है, ये मिल्क एंड वाटर है, ये मान लेते हैं सेवन ratio थ्री है, ठीक। फिर दूसरा एक पात्र है जिसमें मिल्क एंड वाटर है, फोर ratio वन है। फिर एक पात्र है जिसमें मिल्क एंड वाटर है, इसमें नौ ratio एक है। अब इन तीनों को मिलाया गया बरखुरदार, अब तीनों को हमने मिला दिया इस तरीके से। अब तीनों के मिला के बच्चों हमने एक बनाया पात्र डिफरेंट। हमने क्या बनाया? पात्र डिफरेंट। यहां पे हमने लिखा मिल्क एंड वाटर। अब बताओ ratio क्या आएगा। तो कभी भी आपको समझ गए, कभी भी आपको दो से तीन मिक्सर मिलाने हो। अब एक बात बताओ, आपके पास भाई शुद्ध गांव में जाओ, तीन पीपा है, तीन पीपा है, दूध पानी का अनुपात ऐसे मिला के रखा गया, अब बोला गया एक नया पीपा तैयार करो। तो अब एक बात बताओ, एक पात्र लोगे या जैसे एक कप ले रहे हो, तो क्या इन तीनों के लिए अलग अलग लोगे? जब मिलाओगे, लोगे तो समान ना, बराबर लोगे। तो जैसे आपने इससे निकाला इसमें डाला, इससे निकाला इसमें डाला, इससे निकाला इसमें डाला, और जब तीनों से तुम निकाल रहे हो तो क्या ये पात्र तीनों के लिए बराबर होगा कि अलग अलग? बोलो क्या होगा, बराबर होगा कि अलग अलग? पहले ये बताओ तीनों के लिए बराबर होगा या अलग अलग, बस ये बात बताओ, इतनी सी बात बताओ, बराबर होगा। अब बउआ जब इन तीनों से बराबर बराबर निकालोगे तो मेरे प्यारे बच्चों ये तीनों बराबर होने चाहिए कि नहीं? तो यहां से कॉन्सेप्ट निकल के आता है कि जब भी हम तीन में या चार कोई भी मिश्रण हो इनको मिलाया जाता है तो क्वांटिटी बराबर होनी चाहिए। तो ये कितना है टेन यूनिट, ये कितना है पांच यूनिट, ये कितना है टेन यूनिट, इनका योग बराबर होना चाहिए। तो हम इसे बराबर करेंगे तो यहां पे देखो दस है तो इसमें दो का केवल मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या आपका आठ ratio दो, आठ दो दस, सात तीन दस, क्या बराबर बराबर हो गए? तो अब हम बराबर बराबर हो गए तो इनसे हम बराबर क्वांटिटी निकाल लेंगे। तो अब देखो बेटा एक चीज और, यू सेम यूनिट की चीज सेम यूनिट पे जुड़ेगी, तो मतलब जब हम तीनों से मिलाएंगे तो मिल्क मिल्क एक साथ जुड़ेगा, तो सात आठ सात पंद्रह, पंद्रह नौ कितना आ गया चौबीस, चौबीस मिल्क हो गया। वाटर देखो बउआ तीन तीन एक छह, तीन दो पांच, पांच एक छह, छह आ गया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना, छह आ गया कि नहीं? तीन दो पांच, इसका ratio निकालेंगे तो क्या फोर ratio वन आ गया क्या? फाइनल भी आपका फोर ratio वन आया। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? कॉन्सेप्ट क्या सीखा आपने कि दो क्वांटिटी को आपको मिलाना है, दो क्वांटिटी को आपको क्या करना है, मिलाना है, दो क्वांटिटी को आपको क्या करना है, मिलाना है, दो क्वांटिटी को क्या करना है, मिलाना है। बोलो क्या सीखा आपने? दो क्वांटिटी को आपको मिलाना है, तीनों को सेम करके। यहां पे सेम एक क्वेश्चन मैं और दे रहा हूं, आप लोग समझना मेरे बच्चों प्यारे से। जैसे मैंने लिखा कि ये मिल्क एंड वाटर, देखो बच्चों यहां पे ये मिल्क है, ये वाटर है, ये ग्यारह ratio नौ है, ये मिल्क है, ये वाटर है, सात ratio तीन है। बताओ इसको मिलाना है एक पात्र में, इन दोनों को मिला के एक पात्र में मिल्क एंड वाटर मिलाना है। आपको सेम क्वांटिटी दे रखी हो ना दे रखी हो वो अलग बात है। तो देखो इसमें सात तीन दस ग्यारह नौ बीस, तो क्या हम इसमें दो का मल्टीप्लाई क्या है चौदह छह करेंगे क्या, चौदह ग्यारह क्या पच्चीस आएगा क्या, नौ छह पंद्रह पच्चीस पांच तीन पंद्रह पांच ratio तीन, आपका आंसर आएगा क्या बोलो? हाँ स्पीड में हुआ कि नहीं बोलो बच्चों, बोलो बच्चों, क्लियर हुआ कि नहीं बच्चों? हम पच्चीस पांच तीन पंद्रह, अरे बोलो बच्चों सब लोग, सब लोग सीखे कि नहीं? पांच ratio तीन, किसी ने मिस्टेक कर दी कोई बात नहीं। क्वेश्चन पे आते हैं। तो बेटा अब सभी लोग कौन सा कॉन्सेप्ट सीखे बोलो, बोलो बेटा इस कॉन्सेप्ट का सभी लोग एक बार नाम बोलो, सभी लोग एक बार नाम बोलो इसका। ठीक, सत्येंद्र वर्मा। चलिए इस क्वेश्चन को देखते हैं फिर से। दो ratio तीन, क्या ये दोनों सेम है? देखो दोनों ratio तीन दो पांच चार एक पांच, सॉल्व ही नहीं करना, चार तीन सात दो एक तीन, सात ratio तीन आंसर। सॉल्व करने की जरूरत है बोलो? ये ताइवान कॉन्सेप्ट लिख रहा है, अरे मेरे भाई क्लियर है बोलो हाँ कि ना? बहुत आसान, बहुत आसान, अरे दुनिया आसान लगेगी अभी। क्या मैथ कठिन है बोलो सब लोग, क्या मैथ कठिन है बच्चों? प्लेलिस्ट अभी बनवा देंगे, मिल जाएगी, ठीक है, अभी फोन करे दे रहे, प्लेलिस्ट बन जाएगी। क्या मैथ कठिन है बोलो सब लोग? नहीं। चलिए अच्छा इसे ट्राई करिए, अब इसे ट्राई करिए। अब देखो बच्चों फिर एक कॉन्सेप्ट आपसे बोला कि अच्छे से मिल जाए तो बिल्कुल नहीं, ओके, मेरे रहते कभी नहीं। अब देखो बेटा कहानी वहां पे आते हैं, अभी हम यहां पे समझा रहे थे, अभी हम यहां समझा रहे थे, ये सबको हो गया। अभी हम ये कह रहे हैं काम करो बउआ, देखो यहां पे क्वेश्चन आप बताते हैं, ये इसी पे कॉन्सेप्ट अब देखो बढ़ाते हैं। अब क्या है, मैथ थोड़ा सा आगे बढ़ी, थोड़ा सा लेवल बढ़ा, थोड़ा सा चीजें बढ़ी, और आपको यहां पे चीजें और बढ़ती चली गई। बोलो हाँ कि ना? ये सारी चीजें बढ़ती चली गई कि नहीं? बोलो हाँ कि ना बच्चों? ये भी बढ़ता चला गया, समझ में आया कि नहीं? बोलो हाँ कि ना। और यदि हम लोगों ने ये देखा तो हमने देखा चार छह। अभी मैं कहूं कि बच्चों ये वन ratio थ्री पे मिल रहा है, किस ratio पे? वन ratio, ये मान लो इसे टू ratio वन पे मिलाना है, इन दोनों को टू ratio वन पे मिलाना है। मतलब आपसे समझ रहे हैं, इससे दुगना, मतलब ये पीपा दुगना लेना है, ये पीपा एक गुना लेना है। मतलब जैसे कोई धान बोरी कुछ भी मिलाओ, भैया ध्यान रखना है प्रैक्टिकल लाइफ होती है, जो मिलावट वाले होते हैं ना, सर टेबल पढ़ा दीजिए इक्कीस टू नाइन, भाभी जी घर पे हैं। अच्छा बिल्कुल हम पढ़ाएंगे टेबल इक्कीस से लेके और कहां तक, ट्वेंटी नाइन तक, बिल्कुल बिल्कुल। ये टू ratio वन है, तो इसे यदि हमें टू ratio वन पे लेना है तो सबसे पहले आपको बराबर करना होगा, चौदह छह बीस, क्या बराबर है? सबसे पहले आपको बराबर करना है। अब कुछ नहीं करना, इसका दुगना मतलब ये क्वांटिटी दुगनी हो जाएगी, तो मतलब ये दुगना तो ये चालीस होगा, तो चालीस पे यदि इसे ये दुगना करना पड़ेगा, तो जब चालीस होगा तो ये ratio आपका बाईस ratio, मतलब ये आपको कितना लेना पड़ेगा, बाईस लेना पड़ेगा, और ये अठारह लेना पड़ेगा, और ये एक गुना रहेगा तो ये चौदह रहेगा, छह रहेगा। बोलो हाँ कि ना? बस दो एक, चौदह और चौबीस कितना है, चौदह और बाईस कितना आ जाएगा, छत्तीस आ जाएगा, और अठारह छह चौबीस आ जाएगा। इसका ratio निकालेंगे, बारह तेईस छत्तीस, बारह दूनी चौबीस, तीन ratio दो आ जाएगा। बोलो क्लियर हुआ कि नहीं? अब दो गुना एक गुना, तो सेम क्वेश्चन यही था, ये कॉन्सेप्ट क्लियर हुआ। तो देखो बेटा, अब देखो यहां पे क्वेश्चन कहां था, हाँ ये था, कह रहा है कि पहले में दो ratio तीन है। देखो पहला पात्र आपका क्या है बेटा, दो ratio तीन है, ये मिल्क है, ये वाटर है, कितना है, दो ratio तीन है। दो ratio तीन में हम क्या इसे दो ratio तीन लिखेंगे। दूसरे पे कितना है बच्चों, अभी जो बोल रहे थे कि सर थोड़ा कठिन कराइए, तो क्या कठिन आ गया क्या, मुझे बता देना। धीरे धीरे चीजें को लेवल बढ़ता है, इकट्ठा पढ़ा देंगे तो आपको समझ में नहीं आता ना। अब ये कह रहा है कि एक ratio दो लेना है, इसका एक पात्र, इसका दो पात्र। अब आपको एक दो का ratio बनाना है तो बराबर इसे करना पड़ेगा। ये पांच है, और ये कितना है, नौ है। क्या पांच और नौ है क्या? वेरी गुड। अब एक ratio के दो अनुपात में मिश्रित होती हैं, के अनुपात एक ratio. The concept of two, uh, the contents of two vessels containing uh, water and milk are in the ratio, they are mixed in the one ratio two. इसका वन एंड ratio टू। तो बेटा इसमें नौ का मल्टीप्लाई, बउआ नौ का होगा तो अठारह ये होगा, सत्ताईस ही होगा। बच्चा यदि पांच का इधर करेंगे बीस और पच्चीस होगा, तो ये अठारह और सत्ताईस रहेगा और ये चालीस और पैंतालीस हो जाए, पचास हो जाएगा। तो मेरे भाई जब जुड़ के ही आएगा, और ये क्या अट्ठावन और सौ सत्तर दिख रहा है क्या? और कौन सा ऑप्शन है बोलो, क्या इजी है? बी। तो उल्टा मैंने लिख दिया है, वाटर एंड मिल्क है तो आप वाटर एंड मिल्क कर लेना बच्चों। यहाँ पे वाटर और मिल्क उल्टा लिख दिया है तो वाटर एंड मिल्क दे रखा है तो वाटर एंड मिल्क कर लेना, बाकी आएगा वाटर एंड मिल्क ही आएगा फिर। तो फिर ये वाटर एंड मिल्क का ratio आएगा, ठीक है। एक बार फिर से बताओ, क्लियर है कि नहीं? तिवारी कॉन्सेप्ट कमेंट में सब लोग लिखेंगे यदि आपको भरपूर आनंद आया हो, ठीक है। बोलो क्लियर है कि नहीं बच्चों? फिर से, फिर से। अच्छा तुम लोग बताओ, जो फिर से बोलते हो ना तो हमें वो याद आ जाता है, मालूम क्या, जो गांव वो वो नहीं आता लाल बंदर वाला खिलौना जो नहीं आता था, इसे ताली बजाता था ऐसे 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 ऐसे, तो लोग कहते फिर से बताओ। तो जैसे नहीं एक गाँव मेला में गए, वो लाल बंदर वाला है, चाबी भरी वैसे बजाता था। अभी क्या है, चाबी भर दी उसने बजा दिया, मजा नहीं आया, एक बार और फिर बजाए। तो ऐसे ही तुम लोग नहीं आया समझ में, एक बार और, एक बार और, नहीं नहीं अभी समझ में नहीं आया, एक बार और, चलो एक बार और, फिर मजा आ जाए फिर। देखो बउआ, मगर यार देखो ये सब एक मजाक है, सीखना आना चाहिए, आप सीख के जाओ, ठीक है। फिर से देखो यहां पे हमने किया, ये मिल्क है, ये वाटर है। हमने कहा कि पानी और दूध द कंटेंट्स द क्या है, contents of two vessels containing water and milk are in the ratio water milk in the ratio two ratio three, water and milk किस ratio में, फोर ratio फाइव। अच्छा सब लोग बताओ इसको किस ratio में मिलाना है बउआ? ये ratio रहेगा मुन्ना एक, ये रहेगा दो। अब मुझे बस ये बता दो कि इधर देखो, ये हमने कहां से लिखा, ये हमने लिखा कहां से, ये हमने कहां से लिखा, सब लोग बोलो कहां से लिखा, सब लोग बोलो, अरे बोलो कहां से लिखा, बोलो बच्चों कहां से लिखा, ये हम क्वेश्चनवा से ही लिखे हैं कि नहीं, बोलो, समझ गए? देखो वो अभी क्वेश्चन छोड़ के हेलो श्वेता बोल रहा है, अरे बबुआ आंसर दो, मास्टर चिल्ला चिल्ला के पढ़ा रहा है, समझे कि नहीं? तो इधर देखो ये वन और टू, तो बबुआ इसका हमें ये सम फाइव है, ये नाइन है, हमें इसका ratio बराबर होना चाहिए। क्या बराबर होना चाहिए? सम बराबर होना चाहिए। बोलो हाँ कि ना? Are Bhaskar sorry sir late. अब देखो बच्चों यहां पे हम लोगों ने देखा इसका बराबर करना पड़ेगा, तो यहां पे हमें नौ का बराबर कर दो, यहां नौ का मल्टीप्लाई कर दो, यहां पांच का। अच्छा बताओ जब नौ का इसमें करेंगे तो ये भी तो होगा अठारह और सत्ताईस, नौ का मल्टीप्लाई, पांच का इसमें करेंगे तो बीस और पच्चीस आएगा क्या? बोलो। ठीक। अब देखो इसको हमें मिलाना है, तो बेटा हमें इसका एक लोटा लेंगे तो इसका समझ लो दो लोटा लेंगे बउआ, जब अठारह ये आएगा तो एक इसका आएगा अठारह ratio सत्ताईस रहेगा, बट इसके दो बार लेंगे तो बेटा बीस दूनी चालीस हो जाएगा ना, बोलो बीस दूनी चालीस और फिर वो कितना आ जाएगा और पचास, चालीस और पचास यदि हम जोड़ेंगे तो क्या चालीस अठारह और चालीस, भैया वाटर वाटर मिल्क है, वाटर और मिल्क है, ये वाटर है ये मिल्क है, ध्यान रखना, वाटर वाटर अट्ठावन, फिर इधर सत्ताईस और मिल्क सत्तर। अब क्लियर हुआ सर जी? आगे बढ़े बउआ, सबको हमें लेके चलना है। एक मिनट, तो आज के लिए इतना ही रखते हैं बच्चों, यहीं तक क्वेश्चन थे, आई थिंक यहीं तक क्वेश्चन थे हमारे, ठीक है। आज के लिए इतना ही रखते हैं, क्वेश्चन यहीं तक थे बच्चों, फिर हम लोग मिलते हैं अपने अगले सेशन में, समझ गए? तो कल अब हम लोग मिलते हैं अपने अगले सेशन में। क्वेश्चन आज यहीं तक थे। आप सभी लोगों का बहुत प्यार था, बहुत आपको थैंक यू सो मच दिल से। सभी लोग ध्यान समझना, देखो ध्यान समझना कि हम लोग यहाँ पे एक क्लास ये होती है हमारी 10 पीएम पे लेट्स क्रैक ssc पे, तो वहां पे भी आप क्लास ले सकते हैं, ठीक है। लेट्स क्रैक ssc पे भी क्लास ले सकते हैं, लेट्स क्रैक ssc चैनल वहां पे भी क्लास ले सकते हैं। स्टूडियो पे होती है 4 पीएम पे, आप वहां पे भी क्लास ले सकते हैं। स्टूडियो पे कहां होती है? 4 पीएम पे होती है। क्लियर है ना?
क्लियर है कि नहीं? आप हमारे स्टूडियो पे 4 पीएम पे भी क्लास ले सकते हैं। अब आपको ये चीजें क्लियर हो गई। आप सभी लोगों को सेशन बहुत पसंद आया होगा। थैंक यू सो मच, जय हिंद, बाय बाय, टेक केयर। सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जहां भी रहें बिंदास रहें। एक घंटे क्लास होती है हर सैटरडे संडे आपके इस चैनल पे 12 पीएम पे क्लास होगी। ये आपका सैटरडे संडे फिक्स है इसी चैनल पे, स्टडी चैनल पे। 10 पीएम पे लेट्स क्रैक ssc पे, 4 पीएम पे वाईफाई स्टूडियो पे, वाईफाई स्टूडियो पे, और आपका 12 पीएम सैटरडे और संडे कहां पे होगी? स्टडी चैनल पे, ठीक है। थैंक यू सर, अच्छे कॉन्सेप्ट दो सर हर एक क्वेश्चन का, बिल्कुल अच्छे कॉन्सेप्ट देंगे, आप डेली क्लास लेते रहो। पीडीएफ के लिए आपको टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना होगा, अभी मैं पीडीएफ वहां पे अपलोड कर दे रहा हूं, ठीक है। थैंक यू सो मच, जय हिंद, मिलते हैं अपने अगले सेशन में, बाय बाय, टेक केयर। सभी लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें, जहां भी रहें बिंदास रहें। अच्छा और बच्चों आप लोग कमेंट सेक्शन में, कमेंट सेक्शन में क्लास का जरूर बताना है कैसी लगी। यदि आप ऐसा बताएंगे 4 पीएम तो मुझे अच्छा लगेगा, ठीक है। आप लोगों का यदि कमेंट सेक्शन में जो भी रिस्पॉन्स आएगा मुझे भी थोड़ा अच्छा लगेगा, आप लोग देंगे। कहाँ है स्टूडियो सर प्लीज, बेटा ये सब चीजें अपने पार है। चलिए।